आप सभी दोस्तों का आज की कंपटीशन की नेक्स्ट क्लास में ही स्वागत है बेटा। अब तक सेक्शन थ्री और फोर को हम डिटेल में पढ़ चुके हैं। Three four, section three four nineteen, ठीक है। अब तक की क्लास में, कंपटीशन की क्लास में हमने section three, section three, section four, section sixteen, nineteen, twenty six और ट्वेंटी सेवन, इन सब सेक्शंस को अच्छे से कर लिया है, ठीक है। आइए आज की सेक्शन, आज के इस क्लास में मेरा टारगेट है सेक्शन फाइव और सेक्शन सिक्स। मैं सेक्शन फाइव एंड सेक्शन सिक्स को अच्छे से आपको बताऊंगा। सेक्शन फाइव एंड सेक्शन सिक्स को अच्छे से आपको मैं बताऊंगा। तो आइए शुरुआत करते हैं सेक्शन फाइव से और सेक्शन सिक्स से। तो सेक्शन सिक्स क्या है और सेक्शन फाइव क्या है? सेक्शन सिक्स से के ओपनिंग पैराग्राफ से मैं इसकी शुरुआत करना चाहता हूं, ठीक है। फाइव और सिक्स को हमने डिटेल में आज के इस सेक्शन में पढ़ना है, ठीक है। शाबाश। सेक्शन सिक्स क्या कह रहा है? शुरुआत में फाइव को शुरू करने से पहले सिक्स की थोड़ा सा रेफरेंस दे रहे हैं। Stipulates, section six stipulates that a person or enterprise, a person or enterprise, आप किसी पर्सन की बात करें या किसी एंटरप्राइज की बात करें, that a person or enterprise should not enter, should not enter. ये ओपनिंग लाइन समझनी जरूरी है, आप सेक्शन फाइव को समझना चाहते हैं। इनटू अ कॉम्बिनेशन, यानी ऐसी टीम बना के काम नहीं करना चाहिए, ना तो किसी पर्सन को ना किसी एंटरप्राइज को। Should not enter into a combination, combination में एंटर नहीं करना है, यानी कार्टल नहीं बनाना है। कॉम्बिनेशन मतलब कार्टल नहीं बनाना है, कॉम्बिनेशन में एंटर नहीं करनी है। Which causes, which causes or is likely to cause, तो which causes or is likely to cause an appreciable an appreciable adverse effect on competition, effect on competition. यानी पर्सन को, किसी पर्सन को या किसी एंटरप्राइज को ऐसे कॉम्बिनेशन में एंट्री नहीं करनी जिससे कंपटीशन पर एडवर्स इफेक्ट पड़े। On competition within the relevant market in India, within the relevant market in India. यानी अगर आप कॉम्बिनेशन कर रहे हैं इंडिया में, कॉम्बिनेशन कर रहे हैं, रिलेवेंट मार्केट पे उसका अप्रिशिएबल एडवर्स इफेक्ट पड़ रहा है, तो वो आपको कॉम्बिनेशन नहीं करना चाहिए। अब ये कॉम्बिनेशन कहते किसको हैं? अब सवाल है कि ये कॉम्बिनेशन का मतलब क्या है, ठीक है। तो सेक्शन 5 हमें ये बताएगा कि कॉम्बिनेशन का मीनिंग क्या है। आइए हम इस चीज को पढ़ेंगे बेटा। अब ये कॉम्बिनेशन कहते किसको है, ठीक है, किस को आप कॉम्बिनेशन कहेंगे, किस दोस्ती को, किस मर्जर को आप कॉम्बिनेशन कहेंगे। तो इसके लिए बेटा सेक्शन 5 हमें डिटेल में पढ़ना होगा। सेक्शन 5 डिटेल में पढ़ना होगा। तो सेक्शन बताएगा, 5 बताएगा कि कॉम्बिनेशन क्या है। सेक्शन 5 डील्स विद, समझ में आ रही बात क्या नहीं आ रही? सेक्शन 6 ये कहता है कि भाई कॉम्बिनेशन नहीं करना। अब कॉम्बिनेशन का मतलब क्या है ये हमें बताएगा सेक्शन 5। कॉम्बिनेशन का क्या मतलब है ये हमें कौन बताएगा? Section 5। Section deal file deals with combinations, combination of enterprise, combination of enterprise, ठीक है। Section 5 deals with combination of enterprises and persons.
and persons which may arise, which may arise by, अब तीन तरीके से बेटा ये अराइज हो सकते हैं, फिर हम तीनों को हम डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे। Acquisition of business, acquisition of business यानी एक कंपनी ने दूसरे बिजनेस को एक्विजिशन, बिजनेस को एक्वायर कर लिया, ठीक है, और दूसरा बिजनेस को एक्वायर नहीं किया लेकिन उसके कंट्रोल को एक्वायर किया, एक्विजिशन ऑफ कंट्रोल, जिसको आप कॉर्पोरेट लॉ की लैंग्वेज में टेक ओवर बोलते हैं। Acquisition of control, business acquire कर लिया, एक फैक्ट्री है, फैक्ट्री खरीद ली, कंट्रोल एक्वायर किया यानी उसका कंट्रोल एक्वायर किया। तीसरा मर्जर और एमलगमेशन हो गया, मर्जर हो गया यानी वो दो कंपनी मिलके, ठीक है, जैसे ब्रुक बॉन्ड और लिप्टन मिलकर ब्रुक बॉन्ड लिप्टन हो गया, इस तरह से मर्जर हो गया या एमलगमेशन हो गया। जैसे ब्रुक बॉन्ड और एक अलग कंपनी थी, लिप्टन एक अलग कंपनी थी, दोनों का आपस में मर्जर हो गया, ठीक है, तो ब्रुक बॉन्ड लिप्टन हो गया मर्जर होके। तो इस तरह से ये कॉम्बिनेशन तय हो सकता है। These are the three different types of combination, जहाँ आप बिजनेस एक्वायर कर रहे हैं नंबर एक, दूसरे में आप कंट्रोल एक्वायर कर रहे हैं, और तीसरे में मर्जर हो रहा है या एमलगमेशन हो रहा है। यानी एक कंपनी, मर्जर और एमलगमेशन क्या है मैं बताऊँ बेटा, ए और बी दो कंपनीज हैं, ए बी में मर्ज हो गई है, तो उसके बाद ए बी में मर्ज हो गई है यानी इसके बाद सिर्फ बी बच गई है, या बी ए में मर्ज हो गई है तो सिर्फ ए बच गई है, ठीक है। या फिर क्या हुआ, ए और बी को आपस में एमलगमेशन, मर्जर और एमलगमेशन एक ही चीज है, लेकिन कुछ लोग अगर डिफरेंस करना चाहते हैं इसके अंदर तो ये डिफरेंस है इसका, ए और बी एक अलग अलग कंपनीज हैं और इससे इन दोनों को खत्म करके सी बन गई है। अब इस पहले केस में क्या हुआ है कि एक ए खत्म हो गई है, बी, बी, बी रह गई है, बी शेष रह गई है। दूसरे में क्या हुआ है कि ए बी खत्म हो गई है, ए रह गई है, इसे मर्जर बोलते हैं बेटा, यानी एक कंपनी दूसरे में मर्ज हो गई है। एमलगमेशन भी मर्जर है, इसमें दोनों कंपनीज खत्म हो गई हैं और नई कंपनी बन गई है, तो ये भी मर्जर और एमलगमेशन का केस है, ये भी मर्जर और एमलगमेशन का केस है, ठीक है। Words could be used interchangeably, merger amalgamation, लेकिन कुछ लोग दोनों, इन दोनों में डिफरेंस ये करते हैं, इसको मर्जर बोल देते हैं, इसको मर्जर बोल देते हैं और इसको एमलगमेशन बोल देते हैं। आप ध्यान से बात को समझना। तो आइए इन तीनों को समझेंगे बेटा। पहले आइए हम इन तीनों को अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं। तो स, <clears throat> सबसे पहला हम पढ़ेंगे acquisition of business. Acquisition of business यानी एक एंटरप्राइज ने दूसरे एंटरप्राइज की बिजनेस को एक्वायर कर लिया है, ठीक है। एनी एक्विजिशन, आप लिखेंगे बेटा any acquisition where where parties, ठीक है, ठीक है, where any acquisition where where assets, बहुत ध्यान से बेटा आपने समझने की कोशिश करनी है, have been acquired, ठीक है, by an acquirer. Assets have been acquired by an acquirer. In this transaction, there are two parties. In this transaction, there are two parties. ठीक है बेटा, पार्टी वन, पार्टी टू, ठीक है बेटा। अब पार्टी वन और पार्टी टू, या दो तरह की ये पार्टीज हो सकती हैं। पार्टी वन कौन है? Whose assets are being acquired, whose assets are being acquired.
ये एक्वायरर और दूसरी पार्टी जिसने एक्वायर किया, एक्वायरर, ठीक है, जिसने एक्वायरर किया वो एक्वायरर, पार्टी वन पार्टी टू, जिसकी एसेट्स एक्वायर हुई। अब पार्टी वन और पार्टी हुई, ठीक है बेटा, ये क्या हो सकते हैं? अब पार्टी वन इंडिविजुअल हो सकती है और पार्टी टू इंडिविजुअल हो सकती है, ठीक है। या ये ट्रांजैक्शन एक ग्रुप और दूसरे ग्रुप के बीच में भी हो सकती है, ठीक है। अगर जो ये इंडिविजुअल बेसिस पे हुआ है, ठीक है, अगर ये इंडिविजुअल हैं, ठीक है बेटा, अगर जो ये इंडिविजुअल हैं तो इनके इन इंडिया में, इन इंडिया, ठीक है, कंबाइंड एसेट्स, कंबाइंड एसेट्स ज्यादा हैं मोर देन रुपीस 1500 करोड़, तो ये कॉम्बिनेशन मान लिया जाएगा, ठीक है। अगर ये टर्नओवर की बात करें या फिर और, और है दोनों के बीच में, इनकी टर्नओवर रुपीस 4500 करोड़ से ज्यादा है तो मान लेंगे जी आपने कॉम्बिनेशन कर लिया है, ठीक है। तो सेक्शन 5 और 6 हमने मिलाकर पढ़ना है यहां पर। सेक्शन 6 क्या कहता है? Stipulates that a person और एंटरप्राइज should not enter, यानी सेक्शन 6, ठीक है, 5 और 6 का क्या लॉजिक है? Section 5 defines combination, defines combination and section 6 regulates combination, regulates combination, ठीक है। तो 6 में हमने कैसे पढ़ा बेटा? सेक्शन <clears throat> बहुत ध्यान से आप सुनेंगे मेरी बात। सेक्शन 5 क्या है एक्चुअली? कॉम्बिनेशन को डिफाइन करता है। सेक्शन 5 क्या है? कॉम्बिनेशन का मीनिंग बताएगा।
Deals with combination of enterprises and persons. Section 5 combination समझाएगा एंटरप्राइजेस के बीच में या पर्संस के बीच में। विच मे अराइज तीन तरीके से हो सकता है, यानी या तो बिजनेस एक्वायर कर रहे हो, या कंट्रोल एक्वायर कर रहे हो, या मर्जर कर रहे हो, ठीक है। और इन तीनों में से सबसे पहले हम एक को सीख रहे हैं जहां बिजनेस एक्वायर कर रहे हैं, ठीक है। सो सबसे पहले हमने देखा एक्विजिशन ऑफ बिजनेस। तो एनी एक्विजिशन जहां पे बिजनेस एक्वायर किया है, where assets have been acquired by an acquirer. In this transaction there are two parties, एक को बोल रहे हैं पार्टी वन और दूसरे को बोल रहे हैं पार्टी टू। अब पार्टी वन और पार्टी टू या तो ये इंडिविजुअल्स हैं या ये ग्रुप्स हैं। अगर ये इंडिविजुअल्स हैं तो इनके एसेट्स इंडिया में 1500 करोड़ के ऊपर होने चाहिए, या इनकी टर्नओवर 4500 करोड़ के ऊपर है। अगर ये इंडिविजुअल इंडिविजुअल एक इंडिविजुअल ने दूसरे इंडिविजुअल की एसेट्स खरीद लिए हैं और उनके एसेट्स टर्नओवर इस लिमिट से कम है तो सेक्शन 6 एप्लीकेबल नहीं होगा। सेक्शन 6 एप्लीकेबल तभी होगा जब उन इंडिविजुअल्स के एसेट्स 1500 करोड़ के ऊपर हों और टर्नओवर 4500 करोड़ के ऊपर हो। अब सवाल उठता है ये है कि सर मान लीजिए अगर ये इंडिया में भी बिजनेस करते हैं और इंडिया से बाहर भी करते हैं, फिर आइए फिर हम देखेंगे, शाबाश बेटा, फिर हम इसको फर्दर देखेंगे। अगर ये बिजनेस इन इंडिया और आउटसाइड इंडिया दोनों में करते हैं फिर क्या होगा? In India and outside India, in India and outside India में अगर ये दोनों जगह बिजनेस करें तो क्या होगा, ठीक है। फिर इनके एसेट्स जो होंगे वो हम कितना लेंगे? एसेट्स होने चाहिए more than US dollars, more than US dollars 750 millions, ठीक है, 750 मिलियन, ठीक है, including at least, including at least rupees 750 crores in India, यानी इसके अराउंड the world assets जो होने चाहिए वो यूएस डॉलर सेवेंटी सेवन फिफ्टी मिलियन से ज्यादा होने चाहिए, लेकिन उसमें इंडियन कंपोनेंट कितना होना चाहिए? 750 करोड़ के एसेट्स इंडिया में होने चाहिए। या फिर और टर्नओवर की बात करें, टर्नओवर कितनी होनी चाहिए? US dollar 2250 मिलियन, इसकी टर्नओवर ज़्यादा होनी चाहिए, दो सौ बाईस सौ पचास मिलियन डॉलर से ज़्यादा होनी चाहिए, including at least, including at least rupees 2250 crore, ठीक है, इन इंडिया, रुपीस 2250 करोड़ इन इंडिया होना चाहिए। आप बहुत ध्यान से बेटा मेरी बात को सुनिए, in India and outside India हम बात करेंगे, in India and outside India. तो अभी हमने बेटा तीन बातें सीखनी है, सेक्शन 5 में हमने तीन बातें सीखनी है, acquisition of business, acquisition of control, merger and amalgamation. और इन तीन बातों में से हमने अब तक एक बात सीखी है कि इंडिविजुअल, ये एक्विजिशन ऑफ बिजनेस हो रहा है, ठीक है, जिसमें बिजनेस एक्वायर हो रहा है या तो इंडिविजुअल के बीच में या ग्रुप के बीच में। अगर इंडिविजुअल हैं, सिर्फ इंडिया में बिजनेस कर रहे हैं, तो उनके एसेट्स या टर्नओवर इतनी होनी चाहिए। अगर वो इंडिया और बाहर दोनों जगह बिजनेस कर रहे हैं तो उनके एसेट्स या टर्नओवर इतनी होनी चाहिए। अगर ये ट्रांजैक्शन ग्रुप में हुई है, ठीक है, अगर एक ग्रुप ने दूसरे ग्रुप का बिजनेस एक्वायर किया है तो इन इंडिया उनका कितना एसेट्स और टर्नओवर होनी चाहिए। इन इंडिया जो एसेट्स होने चाहिए वो होने चाहिए rupees more than rupees 6000 crore से ज्यादा के होने चाहिए, या फिर और टर्नओवर कितनी होनी चाहिए, बहुत ध्यान से आप मेरी बात को सुनेंगे। टर्नओवर, टर्नओवर होनी चाहिए रुपीस 18,000 करोड़ से ज्यादा इन इंडिया, ठीक है, या फिर इन इंडिया और आउटसाइड इंडिया दोनों जगह बिजनेस कर रहे हैं बेटा, इन इंडिया में भी बिजनेस कर रहे हैं, इन इंडिया और आउटसाइड इंडिया दोनों जगह बिजनेस कर रहे हैं, तो इनके एसेट्स कितने होने चाहिए, more than rupees, more than US dollars 3 billion. इनके एसेट्स कितने होने चाहिए, 3 billion, including, including at least rupees 750 crore in India. अब ये जो 3 बिलियन डॉलर के इनके एसेट्स हैं उसमें से 750 करोड़ के इंडिया में होने चाहिए, ठीक है, या फिर टर्नओवर टर्नओवर कितनी होनी चाहिए? More than US dollars 9 billion, ठीक है। और at least in India, at least in India rupees 2250 crore की होनी चाहिए। तो बेटा हमने ये डिस्कस किया, एक्विजिशन ऑफ बिजनेस करा, उसमें एक पार्टी 1 है, पार्टी 2 है, इन दोनों का आपस में कॉम्बिनेशन बन रहा है। ये इंडिविजुअल प्लस इंडिविजुअल है, तो इनके एसेट्स और टर्नओवर इंडिया में अलग चेक होगा। अगर दोनों जगह इंडिया और से बाहर भी काम करते हैं तो फिर इंडिया और बाहर में दोनों मिला के हम करेंगे और उसमें इंडियन कंपोनेंट हम देखेंगे क्या है। अगर ये ग्रुप है, सिर्फ इंडिया में बिजनेस करते हैं तो इनके एसेट्स और टर्नओवर देखेंगे, और इंडिया और बाहर दोनों बिजनेस करते हैं तो दोनों जगह इनका बिजनेस हम चेक करेंगे बेटा, ठीक है। ऐसे ही हमें बाकी भी पढ़ने हैं। अब हम पढ़ेंगे एक्विजिशन ऑफ कंट्रोल। अब हम सेकंड पढ़ेंगे एक्विजिशन ऑफ कंट्रोल। शाबाश बेटा। एक्विजिशन ऑफ कंट्रोल की हम बात बेटा करें, एक्विजिशन और control by a person or enterprise or group or group where such where such person, enterprise or group is already engaged in production, distribution or trading of Trading of similar similar identical substitutable substitutable goods और सर्विसेज। तो यहाँ दो पार्टी हैं, एक पार्टी वन, एक दूसरी है पार्टी टू। ठीक है, पार्टी वन कौन है? Whose control, whose control is being acquired, whose control is being acquired, और ये कौन है? Acquirer of control, acquirer of control. तो या तो ये बेटा इंडिविजुअल, इंडिविजुअल इंडिविजुअल के बीच में ट्रांजैक्शन है, या ये ग्रुप ट्रांजैक्शन है। अगर ये इसमें इंडिविजुअल दोनों साइड पे इंडिविजुअल इन्वॉल्व है तो इसके हम एसेट्स एंड टर्नओवर देखेंगे। ठीक है, अगर इंडिविजुअल ट्रांजैक्शन है ये तो इसके एसेट्स देखेंगे। ठीक है, तो एसेट्स इंडिविजुअल है और इन इंडिया इसके एसेट्स इस कॉम्बिनेशन के, यानी कंट्रोल एक्वायर करने के बाद जो कंबाइंड एसेट्स हैं वो ज़्यादा होने चाहिए रुपीस 1500 करोड़ से। ठीक है बेटा, या फिर और जो कंबाइंड टर्नओवर है वो ज़्यादा होनी चाहिए रुपीस 4500 करोड़ से। आगे का सिमिलर है बेटा, जैसे पहले केस में किया था वैसे ही केस में सिमिलर है, लेकिन आपको लिखना तो पड़ेगा उतनी बारी एग्जाम में। अगर एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तो उतनी बारी आपको लिखना पड़ेगा।
आइए आगे, जैसे आपने पढ़ा था वैसे सेम है। In India and outside India, in India and outside India है, तो इस कॉम्बिनेशन जो बना, ये कॉम्बिनेशन, इसके एसेट्स ज्यादा होने चाहिए यूएस डॉलर 750 मिलियंस, ठीक है, including, including at least rupees 750 crore in India और टर्नओवर, एसेट्स हो गए ना, तो अब टर्नओवर की बात करेंगे। टर्नओवर कितनी होनी चाहिए? ज्यादा होनी चाहिए यूएस डॉलर 2250 मिलियन और इंडियन कंपोनेंट कितना होना चाहिए? इंक्लूडिंग एटलीस्ट रुपीस 2250 करोड़ रुपीस है ये, या डॉलर है, ये फर्क है, ये 2250 मिलियन है, मिलियन, एक मिलियन में 10 लाख होते हैं, ध्यान रखना। इंक्लूडिंग एटलीस्ट 2250 करोड़ rupees 2250 crore in India, Indian component इसका इतना होना चाहिए, ठीक है बेटा। अगर ये ग्रुप है तो इनकी कंबाइंड एसेट्स कितनी होनी चाहिए? ग्रुप है तो इंडिया में, इन इंडिया इनकी कंबाइंड एसेट्स कितनी होनी चाहिए? More than rupees 6000 crore, more than rupees 6000 crore. और टर्नओवर कितनी होनी चाहिए? मोर देन रुपीस 18,000 करोड़, ठीक है। और in India and outside India दोनों जगह बिजनेस करते हैं, in India and outside India दोनों जगह बिजनेस अगर ये करते हैं तो क्या होगा? एसेट्स, ठीक है, तो या तो ग्रुप है और in India and outside India दोनों जगह है, तो एसेट्स कितनी होनी चाहिए? Assets more than US dollar 3 billion, और इसमें इंडियन कंपोनेंट कितना होना चाहिए? इंडियन पार्ट, इंडियन शेयर कितना होना चाहिए? एटलीस्ट 750 करोड़। टर्नओवर, टर्नओवर कितनी होनी चाहिए? ज्यादा होनी चाहिए, यूएस डॉलर 9 बिलियन। और इंडियन कंपोनेंट कितना होना चाहिए? रुपीस, पूरी बात लिखनी है आपने, 2250, ठीक है, आपने पूरी बात लिखनी है। इंडियन, इंडियन कंपोनेंट कितना होना चाहिए? रुपीस 2250 करोड़। आपने लेकिन पूरा सेंटेंस लिखना है यहाँ पे, जैसे आपने पहले लिखा है, ठीक है। तो आइए हम बेटा पढ़ते हैं, रिवाइज करते हैं। एक्विजिशन ऑफ कंट्रोल की बात करेंगे। जब acquisition of control by a person और एंटरप्राइज और group where such person, enterprise और group is already engaged in production, distribution और trading in similar identical substitute goods और सर्विस। तो इसमें पार्टी 1 है, party 2। Party 1 where control is being acquired, whose control is being acquired, जिसका कंट्रोल एक्वायर हुआ है, और पार्टी 2 कौन है? एक्वायरर, ठीक है। पार-, पार्टी 1 इंडिविजुअल, पार्टी 2 इंडिविजुअल या एंटरप्राइज या एंटरप्राइज है, ठीक है, या ये ग्रुप है या ये ग्रुप है। अगर इंडिविजुअल है, इंडिविजुअल बेसिस पे, अलोन बेसिस पे इनके एसेट्स इन इंडिया में इतने होने चाहिए, ठीक है, इनके टर्नओवर एसेट्स इतने होने चाहिए इंडिविजुअल बेसिस पे, और, और इनकी टर्नओवर एसेट्स इतने होने चाहिए, टर्नओवर इनकी इतनी होनी चाहिए अगर सिर्फ इंडिया में बिजनेस कर रहे हैं। अगर दोनों जगह बिजनेस कर रहे हैं तो इंडिया और आउटसाइड दोनों इंडिया बिजनेस कर रहे हैं तो एसेट्स इतनी होनी चाहिए, उसमें इंडियन कंपोनेंट इतना होना चाहिए, टर्नओवर इतनी होनी चाहिए, उसमें इंडियन कंपोनेंट इतना होना चाहिए। अगर ये ग्रुप है तो इंडिया में इनकी एसेट्स इतनी होनी चाहिए, टर्नओवर इतनी होनी चाहिए। अगर ये ग्रुप है और इंडिया और आउटसाइड इंडिया काम कर रहे हैं तो इनकी, इनकी वर्ल्ड वाइड एसेट्स इतने होने चाहिए, वर्ल्ड वाइड टर्नओवर इतनी होनी चाहिए, उसमें इंडियन कंपोनेंट इतना होना चाहिए, इंडियन कंपोनेंट इतना होना चाहिए। ये बेटा आपने अच्छे से करनी है। आइए हम तीसरी तरह की ट्रांजैक्शन करेंगे। तीसरी तरह की अब ट्रांजैक्शन करेंगे जिसमें हम क्या सीखेंगे।
भाई सेक्शन 5 हम कर रहे हैं, यहाँ पे तीन तरह की ट्रांजैक्शन करनी है। हम एक कर चुके हैं, दूसरी कर चुके हैं, तीसरी मर्जर और एमलगमेशन हो रहा है। अब थर्ड बेटा क्या हो रहा है? शाबाश शाबाश बेटा। अब हम थर्ड करेंगे, इसमें थर्ड पार्ट इसका हम करेंगे। आइए बहुत ध्यान से बेटा आपने करना है। और थर्ड मर्जर और एमलगमेशन, मर्जर हो रहा है या एमलगमेशन हो रहा है, ठीक है बेटा। तो इसमें हम पढ़ेंगे बेटा मर्जर और एमलगमेशन ऑफ एंटरप्राइजेस, ऑफ एंटरप्राइजेस, ठीक है बेटा। तो इसमें पार्टी 1 है और पार्टी 2 है, दो पार्टीज हैं, पार्टी 1 पार्टी 2, ठीक है। अब इसमें पार्टी 1 कौन है? ट्रांसफरर, ट्रांसफरर जिसका मर्जर हुआ है, ट्रांसफरर। और पार्टी 2 कौन है? ट्रांसफरी, जिसमें मर्जर हुआ है, यानी ए का मर्जर बी में हुआ है तो ए ट्रांसफरर बी ट्रांसफरी, ठीक है। अब ये ट्रांसफरर या तो एंटरप्राइज बेसिस पर है, भाई यहां भी एक एंटरप्राइज या दूसरी एंटरप्राइज का मर्जर हुआ है, यानी ये ग्रुप और या ये ट्रांजैक्शन दो ग्रुप के बीच में हुई है, एक ग्रुप ने दूसरे ग्रुप को मर्ज कर लिया है अपने में, ठीक है। तो इस तरह से आपने बात को ध्यान से समझना है। ये मर्जर हुआ है बेटा, मर्जर हुआ है और एमलगमेशन हुआ है। पार्टी 1 ट्रांसफरर है, पार्टी 2 ट्रांसफरी है। ट्रांसफरर और ट्रांसफरी का मतलब आप समझ गए, यानी एक एंटरप्राइज एक जगह एंटरप्राइज है, एक जगह ग्रुप है। अगर ये इंडिविजुअल बेसिस पे एंटरप्राइजेस हैं, ठीक है, तो एंटरप्राइज लेवल पर अगर ये मर्जर हो रहा है, ठीक है, तो फिर इसकी इन इंडिया हमने देखनी है। फिर हमने क्या देखनी है बेटा इसमें? इन इंडिया, इन इंडिया इनके एसेट्स चेक करेंगे, कंबाइंड एसेट्स चेक करेंगे, जो ज्यादा होने चाहिए कितने से, रुपीस 1500 करोड़ से ज्यादा होने चाहिए, ठीक है। अगर हम टर्नओवर की बात करें, अगर ये टर्नओवर की बात अगर हम करते हैं तो ये ज़्यादा होनी चाहिए रुपीस 4500 करोड़ से। तो इस कॉम्बिनेशन को हम सेक्शन 6 में रेगुलेट करेंगे, अदरवाइज सेक्शन 6 में रेगुलेट नहीं करेंगे। जैसे एयरटेल ग्रुप का और फ्यूचर ग्रुप का आपस में मर्जर हुआ है, ठीक है, 2015 में एयरटेल ग्रुप का और फ्यूचर ग्रुप का मर्जर हुआ है, तो उनके एसेट्स, उनके एसेट्स इस थ्रेशोल्ड लिमिट से जा रहे थे, वापस ऊपर जा रहे थे, ठीक है, जो थ्रेशोल्ड बताया सेक्शन 5 ने, जो लिमिट बताया उसके ऊपर जा रहे थे, तो सीसीआई से परमिशन लेनी पड़ती है। यानी अगर आप उसके ऊपर मर्जर कर सक-, कर रहे हैं तो मर्जर सीसीआई की परमिशन के बिना नहीं होगा, ठीक है। तो बात सुन लीजिए ध्यान से, सेक्शन 6 रेगुलेट करेगा उसे, उस मर्जर को सेक्शन 6 रेगुलेट करेगा। ये नहीं कह रहे कि वो मर्जर होगा नहीं, ये कह रहे हैं सेक्शन 6 रेगुलेट करेगा, ठीक है। और अगर ये ग्रुप बेसिस पर है, in India and outside India है, in India and outside India है, तो क्या होगा, इन इंडिया है और आउटसाइड इंडिया है, तो ध्यान से बात को आप सुनेंगे बेटा। In India and outside India है, दोनों जगह है, तो इनके एसेट्स चेक करेंगे पहले। एसेट्स कितने होने चाहिए, ज्यादा होने चाहिए किससे, यूएस डॉलर 750 मिलियन। ये बिल्कुल पहले की तरह लिमिट है, जैसे दो बारी पहले नोट करी है आपने, लेकिन बेटा इतनी बारी लिखनी तो पड़ेगी आपको। Including at least, including at least rupees 750 crore in India. Indian component कितना होना चाहिए, 750 करोड़। या फिर टर्नओवर, इसकी टर्नओवर चेक करेंगे, या तो एसेट्स टर्नओवर दोनों को चेक करते हैं, एक भी ज्यादा है या दोनों ज्यादा है तो सेक्शन 6 रेगुलेट करता है इस कॉम्बिनेशन को। टर्नओवर कितनी है, यूएस डॉलर, ठीक है, यूएस डॉलर 2250 मिलियन, ठीक है बेटा। Including at least, including at least rupees 2250 crore in India. और अगर ये ग्रुप ट्रांजैक्शन है, यानी एक ग्रुप ने दूसरे ग्रुप को मर्ज किया आपस में, ठीक है, तो इन इंडिया चेक करेंगे पहले। इन इंडिया में सबसे पहले एसेट्स चेक करेंगे। एसेट्स कितनी होनी चाहिए, मोर देन होनी चाहिए कितनी, रुपीस 6000 करोड़ के, ठीक है। फिर टर्नओवर चेक करेंगे, टर्नओवर ज़्यादा होनी चाहिए रुपीस एटीन थाउजेंड करोड़ की। ऐसा ही तो बेटा आपने पहले सीखा, बाकी दो केसेस में भी तो आप ऐसा ही करते आ रहे हैं। सबसे पहले हमने देखा, सबसे पहले हमने एक्विजिशन ऑफ एसेट्स एक्वायर किए, जहां पे एक, एक, एक पार्टी दूसरी पार्टी के एसेट्स एक्वायर कर रही है, वहां भी हमने देखा इतना बेटा एसेट्स टर्नओवर, शाबाश। फिर हमने क्या देखा, फिर हमने जहां पर कंट्रोल एक्वायर कर रही है एक पार्टी दूसरी पार्टी के कंट्रोल एक्वायर कर रही है, इंडिविजुअल बेसिस पे चेक किया, और फिर हमने उसे ग्रुप बेसिस पे चेक किया, ठीक है, शाबाश, ध्यान से आपने बात को सुनना है। फिर ग्रुप बेसिस पे चेक किया बेटा। फिर तीसरे केस में हम थर्ड केस पढ़ रहे हैं मर्जर का, उसमें अगर एंटरप्राइज बेसिस पे, इंडिविजुअल बेसिस पे इन इंडिया हमने चेक करा, एसेट्स भी चेक करी, टर्नओवर भी चेक करी, in India and outside India check करा दोनों को बेटा, तो उसमें इंडियन कंपोनेंट हमने देखना है। ग्रुप बेसिस पे अगर हुआ है मर्जर ये, तो सिर्फ इंडिया में ऑपरेट करते हैं तो ये होना चाहिए। इन इंडिया ऑपरेट करते हैं एंड आउटसाइड इंडिया ऑपरेट करते हैं, in India and outside India, outside India दोनों जगह ऑपरेट करते हैं, तो सबसे पहले इनकी एसेट्स चेक करो। एसेट्स कितनी होनी चाहिए, more than US dollar three billion, three billion होनी चाहिए, including at least, including at least rupees seven fifty crore in India, seven fifty crore in India. और इनकी फिर टर्नओवर चेक करो, टर्नओवर कितनी होनी चाहिए, कहते हैं जी टर्नओवर इनकी होनी चाहिए more than US dollar nine billion, US dollar nine billion, including at least, including at least rupees बाईस सौ पचास करोड़ इन इंडिया।
ठीक है, तो आइए इसमें ये सेक्शन 5 मैंने आपको बताया, इसमें कुछ वर्ड्स एक्सप्लेन करेंगे अब बेटा, कुछ एक्सप्लेनेशंस आपको सिखाएँगे। जैसे इसमें कंट्रोल का क्या मतलब है, ग्रुप का क्या मतलब है, वैल्यू ऑफ एसेट्स का क्या मतलब है, ठीक है, ये सब चीजें इसमें हम आपको बताएँगे। शाबाश बेटा। फिर इन वर्ड्स को एक्सप्लेन करने के बाद आपको बताया जाएगा कि सेक्शन 6 में क्या हम पढ़ेंगे। फिर हम सेक्शन 5 को करने के बाद हम करेंगे सेक्शन 6। अब बेटा इसमें कंट्रोल का एक मीनिंग आया था, आइए एक्सप्लेन करते हैं कंट्रोल का क्या मतलब है कि जहाँ एक एंटरप्राइज दूसरे एंटरप्राइज की या एक पर्सन दूसरे एंटरप्राइज का कंट्रोल एक्वायर करे। Control includes controlling, control includes controlling the affairs or management, the affairs or management by one or more enterprise, one or more enterprise either jointly or singly over another enterprise, over another enterprise or group. Second हम देखेंगे one or more groups, one or more groups either jointly, either jointly or singly over another group, तो किस किस तरह का कॉम्बिनेशन बन सकता है ये आपने यहाँ देख लिया बेटा। एंटरप्राइज यानी वन और मोर एंटरप्राइज, एक एंटरप्राइज आइदर जॉइंटली और singly over another enterprise और group, one or more group either jointly और singly over another group और एंटरप्राइज। एक ग्रुप दूसरे एंटरप्राइज को कर रहा है, एक एंटरप्राइज दूसरे ग्रुप को भी कर सकती है बेटा। ये डिफरेंट परमुटेशन कॉम्बिनेशन हो सकते हैं कंट्रोल के लिए। यहाँ पे ग्रुप एक, एक वर्ड बार बार यूज आता है, ग्रुप। ग्रुप का क्या मतलब है आइए अब आपको बता रहे हैं। Group, what is the meaning of group here? Means two or more enterprises, two or more enterprises which directly or indirectly are in position to to exercise, अब ध्यान से नोट कर लीजिए बेटा, एक्सरसाइज 26% और मोर, 26% और more of the voting rights, of the voting rights in other enterprises, in other enterprise. अगर मान लीजिए एक एंटरप्राइज है ए और दूसरी एंटरप्राइज है बी, अगर ए के पास बी के 26% या ज्यादा वोटिंग राइट्स हैं तो हम ए और बी को आपस में ग्रुप मान लेंगे। ठीक है बेटा, शाबाश। ग्रुप होने के लिए ए, बी अपॉइंट, जहाँ पे एक एंटरप्राइज क्या कर सकती है, appoint more than 50% of the members of board of directors, members of board of directors मान लो बी कंपनी में, बी एंटरप्राइज में 8 डायरेक्टर हैं, जिसमें से 4 डायरेक्टर अपॉइंट करने का राइट ए के पास है, तो ए और बी को हम ग्रुप मान लेंगे। Appoint more than 50% of the members of board of directors in other enterprise, तो इसे हम ग्रुप मान लेंगे। ठीक है, और ग्रुप होने के लिए क्या है, control the management, control the management, एक एंटरप्राइज दूसरे एंटरप्राइज की मैनेजमेंट को कंट्रोल करती है और अफेयर्स को कंट्रोल करती है किसी भी तरीके से, और affairs of the other enterprise, तो भी हम उसे ग्रुप मान लेंगे। ठीक है, जो किसी और फॉर्मूले से कंट्रोल करती है अफेयर्स को या मैनेजमेंट को, तो भी हम उसे ग्रुप मान लेंगे। आइए अब हम नेक्स्ट देखेंगे बेटा। हमने देखा एक्सप्लेनेशन, कंट्रोल देखा, कंट्रोल का मतलब क्या है, ठीक है, कंट्रोल किसे कहेंगे, ग्रुप किसे कहेंगे, ये हमने देखा। आइए अब हम नेक्स्ट टॉपिक करेंगे। इसमें हम देखेंगे कि वैल्यू ऑफ एसेट्स कैसे कैलकुलेट करेंगे। वैल्यू ऑफ एसेट्स किस तरह से कैलकुलेट करेंगे। बुक वैल्यू ऑफ एसेट्स, ठीक है बेटा, बुक वैल्यू ऑफ एसेट्स लेंगे बेटा, as shown in, as shown in audited books of accounts, audited books of account, जैसे ऑडिटेड बुक्स ऑफ अकाउंट में बुक वैल्यू शो की गई हैं उन्हें लेंगे। In the financial year, in the financial year immediately, in the financial year immediately preceding, immediately preceding the financial year in which in which date of proposed transaction falls, date of proposed transaction falls, यानी जिस फाइनेंशियल ईयर में आप ट्रांजैक्शन कर रहे हैं पार्टी वन एंड पार्टी टू के बीच में ट्रांजैक्शन हुई, जिस फाइनेंशियल ईयर में हुई उससे पिछले वाले फाइनेंशियल ईयर में हम चेक करेंगे book value of assets as shown in the audited books of accounts in the financial year immediately preceding the financial year in which date of proposed transaction falls. Of assets shall include, value of assets shall include, क्या चीजें इसमें इंक्लूड करोगे? ब्रांड वैल्यू इंक्लूड करोगे, value of goodwill, copyright, patent, collective mark यानी ट्रेडमार्क जिसे बोलते हैं, ठीक है, रजिस्टर्ड ट्रेडमार्क, कलेक्टिव मार्क भी होता है जहाँ ग्रुप का कलेक्टिव मार्क है, ट्रेडमार्क जहाँ इंडिविजुअल एंटरप्राइज का ट्रेडमार्क है, डिजाइन यानी जितने भी other IPRs, other intellectual property rights, इसमें सब इंक्लूड होता है बेटा, ठीक है। जो अदर आईपीआरस है इसमें सब इंक्लूड करेंगे वैल्यू इन एसेट्स में। शाबाश। अब हम देखेंगे बेटा, आज आज की क्लास को हम रिवाइज करेंगे शुरू से। हमने क्या देखना है बेटा, सेक्शन थ्री फोर हम ऑलरेडी कर चुके थे, सिक्सटीन, नाइनटीन, ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी seven इससे रिलेटेड हम कर चुके थे थ्री फोर में। अब हम करना है, अब अभी हमने करना है सेक्शन फाइव एंड सेक्शन सिक्स। सेक्शन फाइव में सबसे पहले हम सेक्शन सिक्स में, सेक्शन सिक्स में क्या है सबसे पहले आपको ये जान लीजिए। Stipulates that a person और enterprise should not enter into a combination. ना किसी पर्सन को ना किसी एंटरप्राइज को कॉम्बिनेशन में एंटर करना है, ऐसे कॉम्बिनेशन में एंटर नहीं करना जिससे कंपटीशन पर एडवर्स इफेक्ट पड़े। तो ये बात कौन सुनिश्चित करेगा कि कंपटीशन कॉम्बिनेशन का कंपटीशन पर एडवर्स इफेक्ट पड़ रहा है कि नहीं पड़ रहा? कहते हैं जी ये बात सीसीआई तय करेगी। सेक्शन सिक्स में डिटेल में हम पढ़ेंगे कि सीसीआई इस चीज को इंश्योर करेगी कि किसी पर्टिकुलर कॉम्बिनेशन का कंपटीशन पर एडवर्स इफेक्ट पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा। सेक्शन 6 अभी डिटेल में डिस्कस करेंगे बेटा। उससे पहले हमें यह सीखना है सेक्शन 5 में कि कॉम्बिनेशन आपको किसको कह रहे हो। उससे पहले हमें यह सीखना है सेक्शन 5 में कि कॉम्बिनेशन आप किसको कह रहे हो। तो कॉम्बिनेशन जानने के लिए तीन तरीके से कॉम्बिनेशन फॉर्म हो सकता है। जब एक एंटरप्राइज, एक पर्सन, एक ग्रुप दूसरे एंटरप्राइज, दूसरे पर्सन, दूसरे ग्रुप के बिजनेस को एक्वायर कर ले, कंट्रोल को एक्वायर कर ले, या दो एंटरप्राइजेस की आपस में मर्जर या एमलगमेशन हो जाए। ठीक है बेटा, तो हमें इन तीनों ट्रांजैक्शंस को डिटेल में पढ़ना है। हम तीनों में देखेंगे कि एक, एक पार्टी ने दूसरे पार्टी के बिजनेस को खरीद लिया है, पार्टी 1, पार्टी 2। अब पार्टी 1 एक इंडिविजुअल भी हो सकती है, पार्टी 2 एक इंडिविजुअल भी हो सकती है। फिर उनके हम एसेट्स देखेंगे, फिर उनके हम टर्नओवर देखेंगे, ठीक है, फिर उनकी हम assets turnover in India and outside India देखेंगे। अब पार्टी 1 और पार्टी 2 ग्रुप भी हो सकती है। अगर वो ग्रुप है फिर उनके इंडिया में हम एसेट्स देखेंगे और इंडिया में उनकी टर्नओवर देखेंगे, ठीक है। अगर वो ग्रुप हैं तो अगर वो इंडिया में बिजनेस करते हैं तो फिर उनके एसेट्स और टर्नओवर देखेंगे। अगर वो इंडिया में भी बिजनेस करते हैं और बाहर भी बिजनेस करते हैं फिर उनका टोटल ग्लोबलाई, ग्लोबल एसेट्स देखेंगे, ग्लोबल उनकी टर्नओवर देखेंगे और उसमें इंडियन कंपोनेंट कितना है वो चेक करेंगे। तो सबकी लिमिट हमने दे रखी है। अगर उस लिमिट के ऊपर अगर आप आ रहे हैं, लिमिट से ज़्यादा की आपके पास एसेट्स हैं, टर्नओवर है, तो आप उस ग्रुप, अ, कॉम्बिनेशन में फॉल करेंगे। कॉम्बिनेशन में फॉल कर गए तो सेक्शन 6 में सीसीआई आपके ऊपर रेगुलेट करेगी, सीसीआई आपके कॉम्बिनेशन को रेगुलेट करेगी। सीसीआई परमिशन देगी तो आप कॉम्बिनेशन फॉर्म कर पाएँगे, अदरवाइज आप कॉम्बिनेशन फॉर्म नहीं कर पाएँगे। ऐसे ही बेटा कंट्रोल है और ऐसे ही मर्जर और एमलगमेशन है। ये बहुत हाईली टेक्निकल सेक्शन है, आपके सिलेबस का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो मैं चाहूँगा कि आप इस पे अच्छे से करें और कोई भी डाउट है आप मुझसे पूछें। शाबाश बेटा।